रोतक में प्रदेश चुनाव प्रचार समेती की बैठक हुई बैठक में लोगसबा की 10 की 10 सीटों पर जीत दर्ज करने पर मन्थन किया गया। मुख्यमंतरी नैप सिंग सैनी ने कहा कि मोधी सरकार की नीतियों के चलते जो वातवरण बना है उससे ये तह है कि वो 10 की 10 लोगसबा सीटें जीतने जा रहे हैं। में लोगसबा की 10 की 10 सीटों पर जीत दर्ज की जाए। देश में जिस तरह से मोधी सरकार की नीतियों के चलते वातवरण बना हुआ है। उससे ये तह है कि वो 10 की 10 लोगसबा सीटें जीतने जा रहे हैं। जीतनी है क्योंकि जिस परकार का एक वातवरण नरेंदर मोधी जी की सरकार में और डबल इंजन की सरकार के अंदर वो बना है। और लोगों के एक योजना बत्तरी के से उन तक लाब पहुंचाया है। उसकी मनेजमेंट को लेकर के आज अलग-अलग हेड को उसमें डीपली चर्चा हुई है। जिस तरह से ब्रष्टचार हुआ उसे जनता भली बाती जान चुकी है। और जनता को ये भी पता है कि अगर कॉंग्रेस की सरकार बन गई तो ब्रष्टचार को बड़ावा मिलेगा। परन्तु उसके अंदर जो सुवी धादी है वो नरेंदर मोदी जी ने दी और नरेंदर मोदी जी ने वो लाइन तो खतम की। परन्तु उस माता बहन के घर के अंदर भी गैस का कनेक्सन स्रेंडर पहुचाया जिसके घर के अंदर 75 वर्ष्टों में कॉंग्रेस ने नहीं दिया था। बहराल प्रदेश चुनाव प्रचार समिती के बैटक में लोगसभा की दस की दस सीटों पर जीत दर्ज करने पर मन्थन किया गया। साथे मुख्यमती नैप सिंग सैनी ने कहा कि उनका लक्ष मोधी सरकार और मनुहर सरकार के दौरान जो काम किये गए उनको आगे बढ़ाना है। उत्तर से टोटल न्यूस के लिए देविंदर शर्मा की रिपोर्ट